नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं उर्मिलेश और भाषा। और आज इंडिया की बात में तीन मुद्दों की चर्चा। जांच एजेंसीज के खौफ के चलते विपक्ष पर जबरदस्त प्रहार Modi सरकार का। Sonia Gandhi ED के सामने हाजिर हुई, Congress का पलटवार। मुद्दा नंबर दो, GST की मार के जरिए महंगाई की आंधी, मगर क्या महंगाई मुद्दा रह गया है? मुद्दा नंबर तीन, ऑल्ट news के फैक्ट चेकर जुबैर रिहा तो हो गए हैं, मगर प्रेस की आजादी को लेकर Modi सरकार का शर्मनाक रवैया। मगर शुरुआत हम करना चाहेंगे जिस तरह से जांच एजेंसीज को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि Sonia Gandhi जो हैं तीन घंटे तक प्रवर्तन निदेशालय के सामने थी। इससे पहले उनके बेटे Rahul Gandhi 50 घंटे तक लगातार चार पांच दिन ED गए और Congress सड़क पर भी उतरी। प्रवर्तन निदेशालय, सीबीआई और इनकम टैक्स के जरिए न सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर निशाना साधा जा रहा है, बल्कि सरकारें भी गिरा दी जाती हैं और इसकी एक मिसाल जो है महाराष्ट्र है। क्या है इस मुद्दे का पंच, बता रहे हैं उर्मिलेश।
अभिसार, मैं समझता हूं कि ED हो या दूसरी और जो एजेंसीज हैं आ, सरकार की, उनके दुरुपयोग की जो कहानी है हम लोग नब्बे के दशक बल्कि अस्सी के बाद से, अस्सी के उत्तरार्ध से हम लोग सुनते रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अभी जो हो रहा है वो क्लाइमेक्स है, क्योंकि इन एजेंसीज का, खासकर ED, सीबीआई, इन एजेंसी को सत्ताधारी दल का, सरकार का ही नहीं, सत्ताधारी दल का ऐसा लगता है कि हथकंडा बना दिया गया है विपक्षियों को नेस्तनाबूद करने का,
यानी कि एक तरह से उसे वेपनाइज किया गया है। भाषा बताएं आपके हिसाब से क्या है इस खबर का पंच?
देखिए, बहुत साफ है कि अब ये जो पूरा सिस्टम है इसमें ED, सीबीआई, सारे लोग, और खास तौर से जिस तरह से Sonia Gandhi को निशाने पे लिया, उनके घर भी पूछताछ कर सकते थे, उनको वहां बुलाया, तो मैसेज साफ है कि अब बहुत क्रुएलिटी पर उतरा हुआ है पूरा सिस्टम। और दूसरी तरफ वह यह भी बताना चाहते हैं कि तमाम विपक्ष को वो एक चुटकी में घेर सकते हैं और सारे लोगों को एक साथ एक ही ढंग से निपटाने की तैयारी में ED, सीबीआई दिखाई देती है, विपक्षी सरकारों को भी। अभिसार, क्या है इस पर आपका पंच?
इस खबर में मेरा पंच यह है कि Modi सरकार, या कहा जाए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक बार कहा था ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, और अपना जो कोर वोटर है उसे संदेश दिया जाता है कि हम विपक्ष पर इसलिए एक्शन ले रहे हैं क्योंकि ये बेईमान है। मगर मेरा सीधा सवाल, आखिर क्या वजह है कि शुभेंदु अधिकारी, मुकुल रॉय, हेमंत बिस्व शर्मा, इन तमाम लोगों पर केसेस थे, मगर भारतीय जनता पार्टी में आने के बाद केसेस गायब हो जाते हैं। इसलिए मुझे लगता है जांच एजेंसीज को न सिर्फ वेपनाइज किया गया है, बल्कि ये एक किस्म की बेईमान राजनीति है जिसमें विपक्ष को टारगेट करो मगर अपने लोगों को बचा कर रखो। चलिए इस चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं। मगर आप जानते हैं उर्मिलेश जी, ये एक कदम आगे है। महाराष्ट्र देखिए साहब, वहां तो जितने लोग शिंदे के साथ गए उनमें से अधिकतर ऐसे लोग हैं जिन पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई ED का केस की तलवार लटक रही है। कई लोग ऐसे कहते हैं कि अब कम से कम शिंदे साहब के पास आने के बाद हम रात को चैन से सो पाते हैं। इससे बड़ी ट्रावेस्टी डेमोक्रेसी की नाइंसाफी लोकतंत्र के साथ क्या हो सकता है? और इस सरकार ने तो वाकई कमाल कर दिया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पिछली सरकारों ने जांच एजेंसीज का दुरुपयोग नहीं किया, मगर इन्होंने तो हदें पार कर दी।
देखिए, पहले की सरकारों को भी हमने देखा है, वो क्या करते थे कि वो पिक एंड चूज का था उनका, कि वो कुछ लोगों को पकड़ते थे जिनको डिमोरलाइज करना होता था, जो बहुत मुखर हुआ करते थे, किन्हीं कारणों से जिनकी वजह से उनको राजनीतिक खतरा महसूस होता था विपक्ष के उन लोगों से, ऐसे लोगों को पकड़ते थे। लेकिन आज की तारीख में पूरे के पूरे पार्टी को, पूरे के पूरे समूह को, पूरे के पूरे ग्रुप को पकड़ा जा रहा है, सो that कि डिस्टेबलाइज करने सरकार को।
Shivsena को ही बर्बाद कर दिया, उसकी सूरत ही बदल दी।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली, तो पूरी सरकार को डिस्टेबलाइज कर दो, टेक ओवर कर दो, और जो जो लोग असुरक्षित हैं, जिन पर जिन पर करप्शन के केसेस हैं, उनको फिर मोबिलाइज करो अपनी पार्टी में, उनका शुद्धिकरण कर दो, उनको लॉन्ड्री में डाल दो BJP की, और सब ठीक हो जाए।
हम्म हम्म हम्म
इसके साथ एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि दरअसल ये करने के पीछे एक कारण और है कि नेताओं को अगर आप डरा देते हो, बड़े नेताओं को, तो जनता ये सोचती है कि यार जब इनके साथ ऐसा हो रहा है तो हम लोग किस खेत की मूली हैं, तो
हम्म बिल्कुल,
कहाँ जाएंगे?
वो वो डर जाता है, वो डर जाता है आम आदमी।
मैं मैं भाषा इसका एक दूसरा पहलू है, उसका एक दूसरा पहलू है, जब आप एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ जांच एजेंसीज के जरिए उन पर टारगेट करते हैं तो देखिए उस वक्त तमाम मास मीडिया के जरिए सुर्खियां क्या होती हैं, फलाना पॉलिटिकल पार्टी भ्रष्ट, ये इन्होंने ये किया है, तमाम चीजें की है। अब इसका नतीजा आते आते 20 साल लग जाएंगे, मगर उस वक्त आपका काम हो गया।
या
मसलन टू जी, मसलन बोफोर्स। तो कहने का अर्थ है कि जो आपका त्वरित जो है वो उससे सॉल्व हो जाता है।
जी देखिए, इससे एक और संदेश जो BJP ने दिया है बहुत साफ, कि जो हमारे साथ आएंगे, जो हमारे साथ हैं, वो तो सब कुछ आ, सारे के सारे लोग क्लीन हो जाएँगे, सारे के सारे लोग साफ हो जाएँगे, एक के ऊपर भी मामला नहीं होगा। और साथ ही साथ दूसरी तरफ विपक्ष, क्योंकि विपक्ष हम सब जानते हैं कि लगातार कमजोर हो रहा है, लेकिन अभी जो स्थिति है उसमें जो कुछ बचा कुचा विपक्ष है उसको पूरी तरह से खत्म करना, यानी जो सबसे बड़े चेहरे हैं उनको निशाने पे लेकर उनको ये और जनता में संदेश देना कि जब हम Sonia Gandhi के साथ ये कर सकते हैं, जब हम Rahul Gandhi के साथ ये कर सकते हैं, यानी हम किसी के साथ भी कुछ भी कर सकते हैं। और खास तौर से आप देखिए जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, उन मुख्यमंत्रियों को जिस तरह से टेम किया गया, जिस तरह से लाइन पे लाने की कोशिश की गई, जिसकी एक मिसाल पार्लियामेंट में हमने देखा राष्ट्रपति चुनाव के समय जो दिखाई दी हमको, जिस तरह से क्रॉस वोटिंग हुई है, तो वो बहुत सा बड़ा, मतलब ये गेम तो ऊपर दिखाई दे रहा है, लेकिन अंदर अंदर जो गेम है कि तमाम लोगों को आप टेम कर लीजिए।
हम्म। हम्म।
तो इस समय जो इंडियन डेमोक्रेसी की टेमिंग हो रही है कि अगर आप मेरे साथ नहीं हैं तो आपको हम कहीं का नहीं छोड़ेंगे। और सबसे बड़ी बात अभिसार, मुझे लगता है कि जो बदले की राजनीति है वह इतनी नंगे फॉर्म में है, इतनी क्रूएल फॉर्म में है कि हमें बदला लेना है, हमें निपटाना है, हमें विपक्ष में किसी की शक्ल नहीं देखनी है, चाहे वो दिल्ली के सत्येंद्र जैन हो, चाहे Sonia Gandhi हो, चाहे महाराष्ट्र हो, सारे मतलब आप नाम गिनते जाइए और आपको दिखाई देता जाएगा।
हम्म। अनिल देशमुख हो, नवाब मलिक हो। उर्मिलेश जी, बदले की बात जो यहाँ जिसका ज़िक्र भाषा यहाँ कर रही है, मैं कुछ और कहना चाहता हूँ, एक बड़ा प्रश्न है। आप एक नेकेड फॉर्म ऑफ़ रिवेंज जो है वो अपने विपक्ष पर बरपा रहे हैं। क्या कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के मन में नहीं है? ये ऐतिहासिक है, अप्रत्याशित है जिस तरह से जाँच एजेंसी इसका दुरुपयोग किया जा रहा है। आपको भी कभी ना कभी विपक्ष में आना पड़ेगा। ये जो नजीर स्थापित की गई है, क्या इसके बाद ये जाँच एजेंसीज जो हैं, जो इनका स्वरूप है, ये बदलेगा या इसी तरह से अब लोकतंत्र चलने वाला है इस देश के अंदर?
नहीं, दरअसल जो इस तरह की जो रूलिंग स्ट्रक्चर जो होता है, जहाँ इवॉल्व होते हैं, इस तरह की स्थितियाँ बनती हैं, उसमें जो लोग ऊपर बैठे होते हैं उनको ये ये लगता है कि हम बहुत लंबे समय तक कायम रहेंगे, हम सत्ता में बने ही रहेंगे, हाँ बने
हम्म। Amit Shah तो कहते भी पचास साल तक रहेंगे सत्ता में।
हाँ, तीस साल बोल चुके।
रहेंगे। तो एक तो वो खतरा नहीं इनके दिमाग में रहता।
हाँ।
दूसरी बात यह है कि जो इस तरह की जो सत्ताएँ होती हैं, जिनको डेमोक्रेसी बिल्कुल नहीं पसंद है, जिनको इंस्टीट्यूशंस बिल्कुल नागवार गुजरते हैं, जिनको किसी भी संवैधानिक दायरे में काम करना जिनको पसंद नहीं है, तो वो समझते हैं कि हमारे सामने तो कोई है नहीं।
हम्म।
अच्छा, वाकई आज आप देखिए, किसी भी व्यक्ति को अगर बिल्कुल अन्यायपूर्ण ढंग से भी उसको दमित किया जा रहा है, उसको परेशान किया जा रहा है, तो क्या कोई संस्था आकर खड़ी होती है उसके पक्ष में?
हम्म। और यही सवाल बिल्कुल आपने
बहुत मुश्किल है। लंबे समय बाद सुनवाई के, बहुत समय जेल में डालने के बाद, उसकी इज्जत माने बेइज्जती करने के बाद, उसको अपमान में एकदम डालने के बाद, तब जाकर कहीं कोई अचानक राहत मिल जाती है, खबर लगती है उसको राहत मिली।
हम्म। और इसी का बिल्कुल बिल्कुल, और मैं मैं उसी से जोड़ना चाहूँगा।
हाँ।
देखिए, पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो तो जब टारगेट किया जाता है सो किया जाता है, मगर आप जानते हैं कि NewsClick को किस तरह से टारगेट किया गया, वो तमाम पत्रकारों को इंडिविजुअली किस तरह से टारगेट किया गया, और उनके पास कोई ऐसा बैकअप सिस्टम नहीं है भाषा जिसके जरिए वो अपने मुद्दों को संबोधित कर सकें, अपने आप को बचा सकें।
जी।
आपने उनकी छवि को तार-तार कर दिया। मैं ये समझना चाहता हूं कि कब तक अदालतें, संवैधानिक संस्थाएं खामोश रहेंगी। मुझे लगता है कि अदालतों को सुओ मोटो इन चीजों का नोटिस लेना पड़ेगा, या अदालतें भी इतनी डरी हुई हैं कि वो इन मुद्दों को संबोधित नहीं करना चाहती हैं।
क्योंकि देखिए देखिए अभिसार, बहुत बड़ी आ, बड़ा सवाल जो है कि कौन घंटी बांधेगा। यहाँ पे तो घंटी बांधने वाला कोई इंस्टीट्यूशन ही नहीं बचा है।
कोई नहीं बचा।
और अदालतें जिस तरह से खामोश एक तमाशबीन की तरह देखती हैं, और जब उनकी साख बहुत बड़े पैमाने पे धूमिल होने लगती है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे आवाज, तब आप थोड़ी बहुत if and but के साथ सामने आते हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन ये जो मोमेंट है भारतीय लोकतंत्र का, ये जो क्षण है कि जहां पर विपक्ष को, क्योंकि लोकतंत्र बिना विपक्ष के नहीं हो सकता, और जिस तरह से राजशाही का दौर ये लोग गौरवान्वित करते हैं कि एज अ किंग प्रेजेंट किया जाता है प्रधानमंत्री Narendra Modi को, तो आप देखिए कि पूरे के पूरे सिस्टम को जिसकी जिक्र उर्मिलेश जी कर रहे हैं, पूरा सिस्टम उसी तरह से है कि राजा की कृपा पर है कि आप किसके खिलाफ जाएंगे और जिसके खिलाफ जाएंगे आप उसको पूरी तरह से निपटा देंगे, आप उस लायक नहीं छोड़ेंगे कि जनता के बीच वो मौजूद रहे।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है। तो अब आ, इंडिया की बात में हम दूसरा मुद्दा जो है वो है, जैसे कि आप जानते हैं ऑल्ट news के पत्रकार जुबैर की रिहाई हो गई है, मगर आज जो हम जिस मुद्दे की चर्चा कर रहे हैं उससे कहीं ज्यादा बड़ा है। जब संसद के अंदर Modi सरकार से पूछा जाता है कि कितने पत्रकार गिरफ्तार हुए हैं, तो कहते हैं हमारे पास कोई आंकड़े नहीं है क्योंकि पब्लिक ऑर्डर स्टेट सब्जेक्ट है। और इसके अलावा प्रेस की रैंकिंग में भारत बद से बदतर होता जा रहा है। भारत उस रैंकिंग को ही नहीं मानता। मैं ये समझना चाहता हूं कि हम अपना क्या संदेश देना चाहते हैं और क्या है इस खबर का पंच। शुरुआत करते हैं उर्मिलेश जी से।
देखिए, पहली चीज तो मुझे एक चीज आपत्तिजनक ये लगती है कि आ, सरकार की तरफ से अगर कोई इसका प्रवक्ता, बड़ा मंत्री ये कहता है संसद में या कहीं भी कि हम रैंकिंग को नहीं मानते, तो फिर यूएनडीपी की जब कोई रैंकिंग आती है आपके विकास के आंकड़ों को लेकर, फिर आप क्यों मानते हैं? आप फिर यूएन की दूसरी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो जब रैंकिंग देती हैं तो फिर कैसे आप मान लेते हैं? मैं आपको बताऊं, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, थोड़ी देर के लिए प्रेस इंडेक्स छोड़ दीजिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की जो रैंकिंग है वो तो गैर सरकारी संस्था नहीं बल्कि पूरी सरकारों की जो संस्था है वहां से आती है। तो ये गलत है और ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है अपने देश में।
क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
देखिए, मेरा मानना साफ है कि जुबैर की रिहाई हुई 23-24 दिन, हमें नहीं भूलना चाहिए कि 23-24 दिन इस शख्स ने जो फैक्ट चेकर है, जो सच्चाई सामने लाना चाहता है, उसने जेल में बिताए सिर्फ इसलिए क्योंकि वो नफरती एजेंडे के खिलाफ काम कर रहे थे। और वहीं दूसरी तरफ जिस तरह से हम आप जब बात कर रहे हैं, इस साल 14 पत्रकार जेल में हैं और संसद में लगातार झूठ पे झूठ बोला जा रहा है।
हम्म।
मैं तो खाली कहना चाहती हूं कि अगर मंत्री जी के पास लिस्ट नहीं है, किसी भी पत्रकार को बुला लीजिए, अपने थाने को बुला लीजिए, हम सब आपको लिस्ट देने के लिए तैयार हैं कि इस साल और पिछले साल Anurag Thakur जी कितने पत्रकार जेल में गए, डिटेन किए गए। अभिसार, आपका क्या पंच है?
भाषा, आपने माननीय मंत्री जी का जिक्र किया Anurag Thakur, ये वही Anurag Thakur हैं जिनका नारा था देश के गद्दारों को गोली मारो का, और उसके बाद आप जानते हैं शाहीन बाग, जामिया दोनों जगह गोली चली थी। इस खबर का पंच ये है कि देखिए, जुबैर की तो हमने चर्चा कर ली क्योंकि उनकी मौजूदगी शहरी मीडिया में है, मगर हम ये ना भूलें केरला से आने वाला एक मलयाली पत्रकार दो साल से जेल में है आतंकवाद की धाराओं में। उसके परिवार की हालत बद से बदतर होती जा रही है, उसकी कोई चर्चा नहीं हो रही है। उसे जाल डाल दिया गया था जेल में। क्यों? क्योंकि हाथरस में एक बिटिया के साथ दुष्कर्म और उसका हत्या होती है और वो सिर्फ रिपोर्टिंग करने जा रहा होता है। यह हालत है हमारे देश की प्रेस की, और सरकार इस तरह से उनके साथ बर्ताव करती है। मैं ये समझना चाहता हूं सबसे पहले आपसे उर्मिलेश जी कि एक तरफ तो ये सरकार जो है मीडिया को पालती है पूरा, इनकी पालतू मीडिया की हम पूरे छवि को देखते हैं और उसी को वेपनाइज करके ये लोग अपने विरोधियों पर भी हमला करते हैं, और दूसरी तरफ जो सवाल करते हैं उन्हें जेल की तरफ भेज दिया जाता है। इनकम टैक्स के रेड्स होते हैं, ED के रेड्स होते हैं, हमने जिसका जिक्र किया। कहीं ना कहीं यह मुद्दा भी जांच एजेंसीज के दुरुपयोग के साथ ही एक तरह से जुड़ा हुआ है।
देखिए, असल में ये पूरा का पूरा ये जो एटमॉस्फेयर बना हुआ है, जो अपने देश में माहौल बना हुआ है कि हम किसी को अरेस्ट कर सकते हैं, किसी को। आपने कप्पन का नाम लिया, Siddique Kappan.
हम्म।
Siddique Kappan के बारे में मैंने काफ़ी पता करने की कोशिश की जिन दिनों उनकी गिरफ्तारी हुई थी। मैं जानबूझकर उनका हवाला थोड़ा दे रहा हूँ समय लेकर। <clears throat> उनके बारे में मुझे केरल के पत्रकारों ने बताया कि वो बहुत ही संजीदा, बहुत समझदार और बड़े अनुशासित किस्म के आदमी हैं। वो यूनियन जो वहाँ की है, केरला, केरला की यूनियन पत्रकारों की, उसके इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव रहे हैं।
बिल्कुल।
और ये एक मुस्लिम कम्युनिटी से आने वाले पत्रकार को भारी बहुमत से लोग चुनाव जिताते हैं अपने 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 इलेक्शंस में, ये कोई साधारण बात नहीं है।
और उस आदमी को आप कहते हैं कि आप जिस गाड़ी में बैठे हैं वो गाड़ी डुबियस लोगों की है और इसलिए हम आपको अरेस्ट कर लेंगे। ये तो चमत्कार है, कमाल है। ये दुनिया की किसी डेमोक्रेसी में ऐसा
हम्म। या ये भी कहना कि आगे वो क्या लिख सकते थे।
नहीं, एक शब्द नहीं लिखा और पाँच हज़ार शब्दों की चार्जशीट
क्या लिख सकते हैं? दूसरी बात दूसरी बात कि रूपेश कुमार सिंह को अभी अरेस्ट किया गया है, अभी अभी झारखंड में।
हम्म
अब मेरा ये कहना है कि रूपेश कुमार सिंह लगातार लिख रहे थे, आप उनके पॉलिटिकल कनेक्शंस की बात कर रहे हैं तो भाई साफ बताओ ना कि क्या कनेक्शन है, कोई आपके पास डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है। दूसरी बात, इस पर कोर्ट कई बार ऑर्डर कर चुके हैं कि आप किसी भी व्यक्ति की विचारधारा के आधार पर अरेस्ट नहीं कर सकते, अगर कोई वैचारिकी भी है तो, जब तक कि वह स्टेट के खिलाफ किसी भी तरह से आतंकी गतिविधि में शामिल नहीं है।
हम्म। नहीं, और और नहीं, मैं कहता हूँ स्टेट के खिलाफ क्या होता है?
हाँ,
धर्म संसद के अंदर साधुगण कहते हैं कि अठारह जैसा आंदोलन हम करेंगे।
खुलेआम।
पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के छाती पर गोडसे जैसी गोली चलाने की बात की जाती है, वो राजद्रोह नहीं दिखाई देता आपको, वो राजद्रोह नहीं दिखाई देता।
एग्जैक्टली।
और देखिए, मेरे को आप जानते हैं भाषा सबसे ज्यादा आपत्तिजनक ये लगा, आपको याद होगा जब जुबैर का मामला भी आया था तो जो उत्तर प्रदेश पुलिस की जो वकील थी गरिमा प्रसाद, वो कहती हैं कि आप जुबैर पर अंकुश डालिए कि वो ट्वीट ना कर सके।
जी।
जस्टिस चंद्रचूड़ कहते हैं कि भाई मैं वकील को जिरह करने से नहीं रोक सकता, पत्रकार को ट्वीट करने से कैसे रोकूंगा। यह सोच जतलाती है भारतीय जनता पार्टी की कि आप बुनियादी चीज पर अंकुश लगवा रहे हैं और इसको लेकर कोई बवाल नहीं है।
जी हम्म। क्योंकि दरअसल जेल तो उनको इसीलिए डाला गया क्योंकि वो ट्वीट कर रहे थे।
हम्म
और वो ट्वीट करके क्या बता रहे थे कि आप ये जो भाजपा और जो नफरती एजेंडे हैं, जितने उन लोगों ने लोगों के नाम लिए, क्योंकि बड़ी अजीब बात है कि यतीनानंद को बचाने के लिए BJP उतरी, वही यतीनानंद जो भाजपा की महिला नेता, कैबिना मंत्रियों को गालियाँ देते रहे हैं, है ना, इतना अश्लील बयान है।
हम्म। इतना अश्लील बयान था वो, इतना अश्लील बयान था।
नहीं, और सारे लोग बजरंग मुनि, सारे सारे के सारे लोग बतौर महिला, मेरे मेरी मुझे लगता है कि इस व्यक्ति को बाहर कैसे छोड़ा जा सकता है।
हाँ। नहीं, और दुख की बात यह है कि उत्तर प्रदेश सरकार बजरंग मुनि के बारे में सम्मानित और इनके बहुत से फॉलोअर्स हैं। आप इस तरह से कह रहे हैं एक आदमी जिसे आपने बारह दिन जेल भेजा, जो महिलाओं के बलात्कार की बात कर रहा है, आप किस तरह का संवाद बना रहे हैं?
जी जी। हम्म। तो सवाल साफ साफ ये है, देखिए जुबेर इसलिए भी एक चर्चा का, और मुझे लगता है कि जुबेर बाहर आए, इसके पीछे जो वकील की टीम थी और जिस तरह से Vrinda Grover ने काम किया, खास तौर से Vrinda Grover और उनकी बेहतरीन काम किया जिसकी हमें सराहना करनी चाहिए, क्योंकि लोगों को लग रहा था कि कुछ नहीं हो सकता।
हम्म बेहतरीन काम किया उन्होंने वाकई। हम्म।
तो ये एक जो मिसाल कायम हुई। लेकिन मुझे सबसे बड़ी चिंता जो है अभिसार, कि जो चौदह पत्रकार, रुपेश का जिक्र उन्होंने किया, हम जानते हैं कि हिमांशु के बारे में बात वही है, तीस्ता अभी, सारे लोग अलग-अलग ढंग से ह्यूमन राइट डिफेंडर्स हैं।
हम्म। हम्म।
हम सब मीडिया को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, मीडिया में सच लाने की कोशिश कर रहे हैं, इनको निशाने पर लेकर और हमारी आपकी अभी, क्योंकि अब आपको, मुझको, उर्मिलेश जी और तमाम लोगों को कुछ भी बोलने सोचने से पहले ये खौफ तारी हो गया है कि आप जो लिख रहे हैं उस पर क्या कार्रवाई होगी।
हम्म हम्म
ये किसी को पता नहीं है कि क्या संसदीय है क्या अनसंसदीय है, लेकिन ये पता है कि आपको किसी भी मामले में उठाकर डाल दिया जाएगा, और सच बोलने पर एक सच बोलना एक गुनाह के तौर पे स्थापित करने की कोशिश है।
बिल्कुल। और और आप जानते हैं उर्मिलेश जी, सबसे हास्यास्पद बात यह है कि देश के सूचना और प्रसारण मंत्री संसद के अंदर खड़े होकर कहते हैं कि फैक्ट चेकर और दंगा भड़काऊ के बीच में फर्क है। ये कौन कह रहे हैं? माननीय Anurag Thakur. ये कौन से Anurag Thakur हैं जिन्होंने दिल्ली के दंगों में भीड़ के सामने खड़े होकर देश के गद्दारों को गोली मारो के नारे लगाए। इत्तेफाक देखिए, उस बयान के बाद शाहीन बाग और जामिया में दो युवक पहुँच जाते हैं, वहाँ गोलियाँ चलाना शुरू कर देते हैं। आपको तो चलिए इनाम मिल गया, और आप उस बेशर्मी से संसद में खड़े होकर आप दूसरों को नसीहत दे रहे हैं। मतलब इससे ज्यादा जिसे कहते हैं ना, ये ये किस्म की ब्लैक कॉमेडी मानता हूँ मैं इसको।
देखिए अभिसार, असल में हुआ क्या है अपने मुल्क में हाल के आठ सात सात आठ सालों में कि इंस्टीट्यूशंस पहले भी बहुत कमज़ोर थी हमारे यहाँ डेमोक्रेसी की, चाहे वो संवैधानिक हों या प्रशासनिक हों। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो इंस्टीट्यूशंस बिल्कुल पस्त हैं, बिल्कुल मर चुकी हैं, क्योंकि हमारी जो डेमोक्रेसी है बुनियाद में ही उसकी कमजोरी रही है। हमारी डेमोक्रेसी में जो पार्टिसिपेशन है लोगों का आ, कि कैसे अपनी इंस्टीट्यूशंस को मजबूत किया जाए।
हम्म।
आप देखिए यूरोप में बहुत सारे मुल्क हैं, आप वहाँ राजा रानी भी हैं कई जगह जहाँ डेमोक्रेसी चल रही है, लेकिन राजा और रानी भी हैं, लेकिन इसके बावजूद उनकी डेमोक्रेसी कितनी मजबूत है, क्योंकि इंस्टीट्यूशंस मजबूत हैं।
हम्म। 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 हम्म।
We don't have that kind of you know institutional system. तो ये बुनियादी समस्या है अपने देश की, जिसको हमने नज़रअंदाज किया लंबे समय तक, और आज उसका खामियाजा भारत भुगत रहा है।
जी। भाषा, इस इस विषय पर आखिरी सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा। देखिए, होता क्या है, जब एक पत्रकार पर अत्याचार होता है तो उसकी आवाज कौन बुलंद करता है? उसके साथ ही पत्रकार। मगर मैं नहीं भूला हूँ, जुबैर जिस दिन रिहा हुआ था तो इंडिया टुडे एक कार्यक्रम चला रहा था, हम सुप्रीम कोर्ट से सवाल पूछना चाहते हैं, दोहरे मापदंड क्यों? Nupur Sharma के मामले में आपने ये कहा और जुबैर के मामले में ये कहा। मैं शॉक्ड था कि आप इस तरह का प्रवचन दे रहे थे, जबकि Nupur Sharma से अब तक एक सवाल नहीं हुआ, एक सवाल नहीं हुआ है।
हम्म हम्म जी। हम्म।
जुबैर जो है वो एक फैक्ट चेकर है, वो सिर्फ पुलिस से अपील कर रहा है कि भाई सुदर्शन news ये भड़काऊ कार्यक्रम कर रहा है, आप कुछ करिए, इसका संज्ञान लीजिए, एक्शन लीजिए। सबसे शॉकिंग है हमारा जो रेडियो रवांडा स्वरूपी मीडिया।
जी। जी, और उसमें भी देखिए कि सबसे मजेदार बात है कि ये तमाम मीडिया हर संकट के समय और यूपी पुलिस से लेके महाराष्ट्र पुलिस तक, हमें नहीं भूलना चाहिए कि जुबैर के जो फैक्ट चेक्स थे उनके आधार पे वो ट्वीट कर रही थी, बता रही थी कि नफरती एजेंडा जो फैला रहे हैं इनको क्रॉस चेक कर रहा है जुबेर।
हम्म।
ऑल्ट न्यूज के लोगों को ट्वीट किया है, रिट्वीट किया है यूपी पुलिस ने, महाराष्ट्र पुलिस ने, तमाम पत्रकारों ने।
हम्म। कोरोना, बिल्कुल आप सही कह रहे, कोरोना के काल में ऑल्ट news का जिक्र कर करके यूपी पुलिस ने किया था।
कोरोना काल भूलना नहीं चाहिए, कोरोना काल हमें भूलना नहीं चाहिए, कर करके यूपी पुलिस ने किया था। तो ये एक बात बहुत साफ है अभिसार कि जुबेर वाला मामला इसलिए टेस्ट केस है क्योंकि इससे ये पता चलता है कि कौन से पत्रकार कहाँ खड़े हुए हैं और कौन लोग Nupur Sharma को ही अपना लीडर मान रहे हैं और मान रहे हैं, क्योंकि हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि Nupur Sharma को बचाने वाला सुप्रीम कोर्ट का फैसला पहले आया, एक दिन पहले आया, उसके बाद जुबेर वाला आया।
हम्म। जी ठीक है।
तो मामला बिल्कुल तय है कि सच को सामने लाने से घबराने वाला मीडिया, मीडिया का बहुत बड़ा हिस्सा है जो पूरी बेशर्मी के साथ सरकार और सरकारी एजेंसियों के पक्ष में खड़ा है।
और उसी मीडिया ने, उसी मीडिया ने सत्ता के नाम की सुपारी ले ली है उन लोगों के खिलाफ जो सत्ता से सवाल करते हैं। और आज इंडिया की बात में तीसरा मुद्दा है महंगाई का। इसी सप्ताह की शुरुआत में सोमवार को GST बुनियादी मुद्दों पर लगाया गया। दूध, दही, पनीर, पराठा सब पर GST बढ़ गया। नतीजा ये महंगाई बढ़ गई। इत्तेफाक की बात यह है या विडंबना की बात यह कि प्रधानमंत्री Narendra Modi कुछ दिनों पहले कह रहे थे कि हमें इस बात की खुशी है कि अब दूध, दही, पनीर महंगा नहीं होता क्योंकि GST आ गया है। अब GST का ही दंश जो है वो पड़ गया। तो क्या है इस खबर का पंच, बताइए उर्मिलेश जी।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को जनता का डर खत्म हो गया है। उसकी वजह है, जैसा मैंने पहले कहा कि आप भी यही कह रहे हैं, सभी लोग कह रहे हैं कि हमारी इंस्टीट्यूशंस बहुत कमज़ोर हो गई हैं और जनता का डर जब खत्म हो गया है तो उनको लगता है कि हम चीज़ों को महंगा करके पुल बनाएंगे, हम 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 फ्लाईओवर बनाएंगे, हम हाईवे बनाएंगे ताकि कॉरपोरेट को बहुत फ़ायदा हो, उनको इन्वेस्ट करने में फ़ायदा हो। और इस बीच में गरीबों को अनाज मुफ्त देकर उनको लगता है कि गरीबों का आक्रोश कम कर लेंगे। मिडिल क्लास और मिडिल क्लास जो बोलता है महंगाई पर, उसको हम धर्म और संप्रदाय के बीच में बांटकर मोबिलाइज कर लेंगे।
हम्म।
तो ये सारे के सारे जो हथियार हैं, वीपन्स जो हैं, इनका इस्तेमाल करेंगे महंगाई को बिल्कुल निष्प्रभावी करने के लिए।
क्या है इस खबर का पंच, बताएं भाषा।
बिल्कुल साफ है कि ये कर, ये कदम उठाकर उन्होंने ये साबित कर दिया कि Adani, Ambani और खासतौर से Adani किस तरह से और क्यों दुनिया भर में सबसे अमीर व्यक्ति की तरफ बढ़ रहे हैं। ये जो GST वसूला जा रहा है आम जनता से, यह कहाँ जा रहा है, किसकी जेबें भर रहा है, किस तरह से खरीद फरोख्त हो रही है। और दूसरी चीज, सबसे बड़ा सवाल यह है कि लोग नाराज हैं, लेकिन नाराजगियों को रिफ्लेक्ट करने के लिए, जमीन पे उतारने के लिए विपक्ष कारगर नहीं दिख रहा। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पर?
इस खबर का मेरा बहुत सिंपल सा पंच है। यकीनन कुछ हद तक यह विपक्ष की भी नाकामी दिखाई देती है कि वो पुरजोर तरीके से इन मुद्दों को नहीं उठा रहा है, मगर शायद इसका जवाब भी मैं आपको इस पंच में दे देता हूं। जब जनता के दिमाग में एक प्रोपेगेंडा हावी कर दिया गया है कि हिंदू खतरे में है, अगर ये लोग चले गए तो मुगलों का राज आ जाएगा, तो जाहिर सी बात है महंगाई, बेरोजगारी को लोग गले ही लगाएंगे।
उर्मिलेश जी, मैं आपसे सवाल शुरुआत करना चाहता हूं इस सेगमेंट की। मैं ये जानना चाहता हूं, क्या वाकई जनता के लिए महंगाई, बेरोजगारी मुद्दे जो हैं मायने रखते हैं, या आपके और मेरे जैसे लोग बेवजह इस पर बहस करते हैं? जरूरत नहीं है बहस करने की, रामराज चल रहा है देश में साहब।
अभिसार, मैं महानगर में रहता हूँ और मैं गांव से जुड़ा हूँ क्योंकि पैदाइश मेरी गांव की है। <clears throat> मैं दोनों जगहों पे लोगों से जुड़ने की कोशिश करता हूँ, खबर लेने की कोशिश करता हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ कि <clears throat> महंगाई का ये जो दौर है, गांव, कस्बा, महानगर, शहर, भयावह इसका इम्पैक्ट है, बहुत ज़बरदस्त असर है। आप महानगरों में देखिए और कस्बों में देखिए, दुकानें बंद हो रही हैं, स्टोर्स बंद हो रहे हैं, लोगों के कारोबार ख़त्म हो रहे हैं, लोग कम खा रहे हैं, लोग अपने खाने पीने की जो क्वालिटी है उसको गिरा रहे हैं। जिनके घर में एक किलो फ्रूट्स आता था एक मतलब तीन दिन के लिए, और वो सप्ताह में उतने का इस्तेमाल कर रहे हैं। भयानक कटौती है। तो महंगाई का असर बहुत ज़बरदस्त है।
हम्म।
लेकिन इस सत्ता के पास फार्मूले गजब हैं कि लोगों के दिमागों को कैसे कैसे उनके दिमागों को कैप्चर कर लें, आप आप अपने ढंग से चलाएं।
हम्म। हम्म।
और जो अत्यंत गरीब लोग हैं, जो गांव में शोर मचा सकते हैं, जो सड़क पर आ सकते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज की रैलियों में जो आते हैं, उनको जो अनाज की जो व्यवस्था फ्री है, देखिए शुरू में लगता था कि मार्च अप्रैल तक चलेगा, ये आगे भी बढ़ा दिया गया, आगे और बढ़ाया जाएगा।
जी।
और यकीनन मैं आपको बता रहा हूं कि गरीब, जो अत्यंत गरीब लोग हैं, उनको इस सत्ता ने पटाने का <clears throat> एक फार्मूला खोज लिया है।
ठीक है,
और दूसरी तरफ मैं अपनी बात को एलेबरेट कर रहा हूं कि मिडिल क्लास, खासकर upper caste middle class, urban upper caste middle class, उसको पूरी तरह हिंदुत्व में और कम्युनल एजेंडे में उन्होंने उलझा रखा है।
ठीक है, ठीक है। भाषा देखिए, देश की अर्थव्यवस्था आज नहीं तो कल सुधर जाएगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम जानते हैं कि आज जो हमारी अर्थव्यवस्था लचर है उसमें न सिर्फ इस सरकार की नाकाम नीतियां हैं बल्कि वैश्विक स्तर पर भी जो हालात चल रहे हैं। मुझे दिक्कत वो नहीं है, कभी ना कभी अर्थव्यवस्था बेहतर हो जाएगी, मगर यहां दो तीन चीजें हैं। पहली बात, आप जो देश में संवाद पैदा कर रहे हैं, जिसके लिए, जिसके चलते आप अपने आप को एक बहुत ही अराजक स्टेट के तौर पर दुनिया को पेश कर रहे हैं, नंबर वन। नंबर टू, जनता में असली मुद्दे उठाने का जो एक पहले सोच होती थी वो खत्म हो गया है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी इस कदर हावी है, लोग कहते हैं नहीं साहब महंगाई कोई बात नहीं, बेरोजगारी कोई बात नहीं, हिंदू तो बचा हुआ है।
जी।
इस तरह की बातें लोग करते हैं।
हाँ देखिए, लोग करते हैं और ये बताया भी जाता है कि लोग कर रहे हैं, क्योंकि मैं इस बात से सौ फीसदी सहमत नहीं हूँ कि लोगों में नाराजगी नहीं है या लोग परेशान नहीं हैं, क्योंकि हमने शहर में, मैं तो कह रही हूँ कि शहर से लेकर शहर के ही अगर आप स्लम बस्तियों में जाइए, मध्यम वर्ग में जाइए, जिसका ज़िक्र उर्मिलेश जी कर रहे हैं, और गाँव में जाइए, बड़े पैमाने पे लोगों का जीवन मुहाल हुआ है, जीना मुहाल हुआ है।
हम्म। तो क्या विकल्प इतने खराब हैं भाषा?
विकल्प नहीं, मुझे लग रहा है कि एक जो कड़ी, हाँ, राजनीतिक विकल्प और दूसरा कि उनको ऑर्गेनाइज करने का जो सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि हमने देखा है जब अग्निवीर वाला मामला हुआ सारा का सारा, तब लोग नौजवान सड़क पे उतरे थे क्योंकि वो गुस्सा था जो तुरंत आया, लेकिन आप देखिए उसको पैचअप करने के लिए तुरंत क्या हुआ।
नहीं नहीं, राजनीतिक विकल्प इतने खराब हैं कि हम्म हम्म हम्म
तो ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि ये जो संकट है, यह संकट मामूली नहीं, क्योंकि भारत भुखमरी का, भुखमरी की राजधानी है।
हम्म
हमने दुनिया के सारे देशों को जो हंगर इंडेक्स है उसमें भारत नंबर वन है।
ठीक है।
और ये जो पूरा GST लगाया गया है, आटा दाल दूध दही सावन के महीने में, वो भी आप ना भूलिए कि इसने जो बड़े पैमाने पे लोगों का जीवन तबाह किया है। सवाल ये है कि कौन है जो आवाज उठाए? विपक्ष तो ED की मार झेल झेल कर प्रदर्शन में बिजी है।
हम्म। बिल्कुल आपने सही कहा। तो देखा आपने, हमारे पहले शीर्षक से लेकर आज कार्यक्रम के अंतिम शीर्षक तक ये तमाम जो मुद्दे हैं वो एक लड़ी में बंधे हुए हैं, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। चाहे जाँच एजेंसीज का बेजा इस्तेमाल हो, चाहे जनता को ब्रेन वॉश करना हो, चाहे विपक्ष द्वारा उन मुद्दों को ना उठाना हो या डर के चलते ना उठाना हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भाषा और उर्मिलेश इस चर्चा में शरीक होने के लिए। इंडिया की बात में बस इतना ही। अगले हफ्ते फिर होगी मुलाकात। हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार।